हम सहर के लोगों से यह कहना चाहते हैं कि हम चंद से ख़ेज़ागत दुर्गापोजा समिती और स्यूवरात आयुजन समिती और इंद्रपुरुयोग नमेक समिती सभी लोगों ने मिलकर एक भवयर्मण के निर्मान के यहां रमध्य। बाल बच्के बच्च को लेक्ड, आप यहां के कारकरम को देख कैसा आपके बच्चों को भी दिया सिख मिलेगी, फर्भुराह की जीवनी को जाने का कारकरम, में को जाने का मौका मिलेगा. आपको यहाँ के सुन्दर कांड हनुमान चले इसा जब आपके बाल बच्चे आप सुनेंगे आप मंत्रमुक होंगे आप में अपने सनातों होने का गर्वी मसूस होगा आप हिंदूत के परती आप जागुरुख होंगे आज के बच्चे हम इस कारकरम में राम मंदरी का निमान कर रहे हैं हम लोग यहां पर लगतार पुजा पाठ कायो जाने परसित गाई का स्वातिम इस्ञाजी का भजन संदेया है आप सहरवासी को कहना चाहें लोग आए यहां पर रामसो का अयुजन में भाग ले परभू की सेवा करने का अप चंदर शेकर राजा दुर्गा पुजा समीती में युरा सुधीर सिंग जी के मित्र रमेश जी के दवारा आयोजित राची के में रोड में 21 और 22 जनवरी को भाविय राम उत्सव मनाया जा रहा है जिसमें मैं 21 तारिक को अपना परफॉर्मेंस देने वाली हूँ आप सब क के आयोध्या में प्रांध प्रतिष्ठा का हो रहा है आयोजन 21 और 22 जनवरी को राची के में रोड में पूरे परिवार के साथ राम उत्सव में भाग ले जामतारा के नरायन पूर प्रखन के पविया पंचायत में 140 चैनित पसू पालकों के बीच 90 प्रतिसत अनुदान पर पस्वों का वित्रन किया गया इस मौके पर कॉंग्रेस के जामतारा विधायक इलफान अंसारी भी शामिल हुए इलफान अंसारी ने लोगों से आवान किया है कि पसू पालन से जूर कर लोगों को आत्म निर्भन होने का कदम उठाना चाहिए पविया पंचाय जवन के प्राहिए पसुदन विकास रोजना के तहस्त हम लोग एक से चालीज पविय पविक्रन का कर दूँदान में चार बत्री एक बख्रा दिया जा रहा है इसके साथ साथ हम लोग पर बिकास ट्रेनी भी दे रहे हैं प्रसिक्षन दे रहे हैं कैसे आपको रख रखाव करना है पसुदो का जिसे गाय हुआ बकरी हुआ इससे रख रखाव के बारे प्रसिक्षन हम लोग दे रहे हैं मिनी लंदन मैक लुसकी गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लम्हों को बिताईए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन जब दूरती है आप, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने, मुह मोरता है जवाना, जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमित निसां, देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां